INDIA बनाएगा सरकार, राहुल और पवार हुए सक्रिय। चंद्रबाबू नायडू और नीतीश कुमार कांग्रेस के संपर्क में, नवीन पटनायक से शरद पवार ने की बात। लोकसभा चुनाव में इस बार किसी भी दल को बहुमत नहीं मिला है। एग्जिट पोल 400 पार का दावा कर रहे थे, लेकिन bjp 250 पार भी नहीं कर पाई है। INDIA गठबंधन ने कई राज्यों में क्लीन स्वीप किया है। INDIA गठबंधन 230 से ज्यादा सीटें जीतने में कामयाब रहा है। इसके बाद INDIA की तरफ से सरकार बनाने की कोशिश शुरू कर दी गई है। जैसे ही रुझान आने शुरू हुए, INDIA गठबंधन के बीच में सरकार बनाने की चर्चा शुरू हो गई और जैसे ही ये तय हुआ, bjp बहुमत से दूर हो गई है। उसके बाद INDIA ने सरकार बनाने की कमान अपने हाथ में संभाल ली। Rahul Gandhi एआईसीसी कार्यालय पहुंच गए और उन्होंने INDIA गठबंधन के तमाम नेताओं से संपर्क साधा, पार्टी नेताओं और कार्यकर्ताओं को सक्रिय किया। इस बीच शरद पवार और Rahul Gandhi के बीच फोन पर बातचीत भी हुई है, जिसके बाद एनडीए में सेंधमारी की कोशिश तेज हो गई है। एक तरफ नीतीश कुमार के साथ Rahul Gandhi ने संपर्क साधा है, तो चंद्रबाबू नायडू को INDIA के पाले में लाने की कमान शरद पवार ने संभाल ली है। पवार ने नवीन पटनायक से भी बात की है। वैसे INDIA गठबंधन की निगाहें इस समय अगर किसी दल पर लगी हैं तो वो टीडीपी और जेडीयू है। नीतीश कुमार को लेकर तो तेजस्वी यादव ने पहले ही भविष्यवाणी कर दी थी कि वो 4 जून के बाद बड़ा फैसला लेंगे, नीतीश कुमार पलटी मारेंगे। और जब नीतीश दिल्ली से पटना लौटे हैं तभी से उनके तेवर बदले हुए हैं। bjp नेताओं को भी समझ में नहीं आ रहा कि नीतीश क्या फैसला लेंगे। वैसे जेडीयू की तरफ से कहा जा रहा है कि पार्टी एनडीए में ही रहेगी, लेकिन bjp को भी अभी नीतीश पर भरोसा नहीं दिख रहा है और कहा जा रहा है कि अगले कुछ घंटों में नीतीश कुमार पलटी मार सकते हैं। वैसे भी चंद्रबाबू नायडू और नीतीश कुमार दोनों में से किसी को इस समय bjp की ज्यादा जरूरत नहीं है। चंद्रबाबू नायडू की पार्टी टीडीपी को आंध्र प्रदेश विधानसभा में दो तिहाई से ज्यादा का बहुमत हासिल हो गया है। ऐसे में अगर नायडू bjp का साथ छोड़ भी देते हैं तो भी उन्हें कोई नुकसान नहीं होगा। दावा किया जा रहा है कि नायडू को शरद पवार ने उनकी पुरानी मांग मानने का आश्वासन दिया है और नायडू भी पवार की मांग पर विचार कर रहे हैं। दरअसल नायडू जब आंध्र प्रदेश के सीएम थे और केंद्र में नरेंद्र मोदी की सरकार का पहला कार्यकाल चल रहा था, तब नायडू ने आंध्र प्रदेश के विशेष राज्य के दर्जे की मांग की थी, लेकिन मोदी सरकार ने नायडू की बात नहीं मानी, जिसके बाद टीडीपी एनडीए से अलग हो गई थी और दावा किया जा रहा था कि अगर नायडू एनडीए के साथ रहते हैं तो उनकी मांग एक बार फिर पूरी नहीं की जाएगी। ऐसे में INDIA गठबंधन की तरफ से आंध्र प्रदेश को विशेष राज्य का दर्जा दिए जाने का बड़ा दावा किया जा रहा है और विशेष राज्य की ऐसी ही मांग नीतीश कुमार की तरफ से उठाई जा रही थी। साफ है, विशेष राज्य का दर्जा इस बार bjp के साथ खेल करने की तैयारी में है। इस बीच INDIA गठबंधन की तरफ से सरकार गठन की दावेदारी पेश करने की तैयारी भी चल रही है। दरअसल INDIA गठबंधन के नेता ये तय मानकर चल रहे हैं कि सरकार गठन का मौका अगर उन्हें मिलेगा तो वो आसानी से बहुमत साबित कर देंगे, क्योंकि टीडीपी और जेडीयू के अलावा और भी कई पार्टियां जो इस समय एनडीए में हैं और उन्हें दो-दो सीटों पर जीत मिली है, वो सभी पाला बदलने की तैयारी में है। लेकिन ये पाला बदल का खेल तभी होगा जब INDIA गठबंधन को सरकार बनाने का न्योता मिलेगा। वैसे सभी की नजरें इस समय नीतीश और चंद्रबाबू पर टिकी हुई हैं। bjp की सांसें फूल रही हैं तो दूसरी तरफ INDIA गठबंधन में उत्साह का माहौल दिखाई दे रहा है।